प्राइवेट में प्राइमरी स्कूल में जॉब मिलेगी, Salary होगी दो हज़ार रुपये। प्राइवेट की तो प्राइमरी स्कूल ज़्यादा तीन चार हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये, बस, इससे ज़्यादा अच्छा स्कोप नहीं है। फिर आपको आगे क्या ऑप्शन है आपके पास कि आप D L Ed B com आपकी जॉब नहीं लगी, आप एम कॉम करो और अकाउंटेंट बनो या टीचर बनो आगे के लिए और बी एड करो। Hello students, how are you all, कैसे हैं आप सभी का स्वागत है आपके इस चैनल Accounting Guruji में। This channel is made for only commerce student. बब्बाल मचा देंगे पूरे यूट्यूब पर, क्योंकि कॉमर्स स्टूडेंट को सपोर्ट करने के लिए चैनल आ चुका है। दोस्तों, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो चाहते हैं टीचर बनना, कॉमर्स से टीचर बनना। तो आज सबका डाउट, सबकी क्वेरी इस वीडियो में सॉल्व होने वाली है। तो वीडियो को पहले लाइक कर लो और खड़े हो तो यार बैठ जाओ एक बार, क्योंकि वीडियो लंबी हो सकती है लेकिन डाउट हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा। अगर आप टीचर बनना चाहते हैं तो कौन सा टीचर आपको बनना चाहिए, उसके लिए क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, कहाँ Salary ज़्यादा है, कहाँ काम ज़्यादा है, कहाँ जॉब के चांस ज़्यादा है, कहाँ है सरकारी नौकरी, कहाँ है प्राइवेट नौकरी, हर एक चीज़ क्लियर होगी आज की अपनी इस वीडियो में। जिनको भी डाउट है ना, वो सारे डाउट गारंटी से क्लियर करूँगा, और फिर भी कोई डाउट रह जाए तो कमेंट कर देना, सेकंड पार्ट उसके लिए आ जाएगा, क्योंकि we already भाई आप सबके लिए तो वीडियो बनाते हैं और तो हमारा कोई काम ही नहीं है, ठीक है ना। तो प्यार देते रहिए इस तरह से ही। सबसे पहले यहाँ पे देखिए, कॉमर्स के लिए मैं आ, सात से आठ साल में लगातार कन्फ्यूजन में था जब मैंने कि भाई क्या करना चाहिए, क्या कॉमर्स की टीचिंग में कुछ स्कोप है नहीं है। मैंने अकाउंटिंग का काम किया उस समय, एज ए स्कूल में क्लर्क का काम भी किया, लेकिन मेरा टीचिंग में इंटरेस्ट था तो मैंने टीचिंग ज्वाइन की और लगभग बारह तेरह साल मैंने टीचिंग में अपना टाइम दिया है, जिसमें ट्यूशन्स भी पढ़ाए हैं, कोचिंग सेंटर में भी पढ़ाया है, कॉलेज में भी पढ़ाया है, तो ऑनलाइन भी पढ़ाया है, अनअकैडमी पर भी पढ़ाया है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा आज ट्रू कॉमर्स टीचिंग में आपको कितना करियर है, किसके लिए करियर है। अगर आप टीचर बनना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना। पहले बात करते हैं, देखो तीन तरह के टीचर्स की गवर्नमेंट जॉब होती है। मैं एज पर गवर्नमेंट जॉब की बात कर रहा हूँ और फिर लास्ट में ये बताऊंगा कि अगर गवर्नमेंट जॉब नहीं मिली तो क्या प्राइवेट में करियर है, तो किस में करियर है। दोस्तों पहले टीचर होते हैं primary teacher. Primary teacher वो होते हैं जो आपका प्राइमरी स्टूडेंट, जैसे कि केजी हो गया या यूकेजी हो गया या फिर आपका ये ये प्ले वगैरह के बच्चे हो गए, इनको पढ़ाते हैं। और आपको पता है कि हर स्टेट में सरकार ने प्राइमरी स्कूल्स खोल रखे हैं जहाँ पर टीचर होते हैं। इनकी Salary लगभग पैंतालीस से पचास हज़ार रुपये महीना होती है और इनका काम भी कोई ख़ास नहीं होता। मिड डे मील की सुविधा अलग से मिलती है, बच्चों के साथ खाओ बनाओ मज़े मारो और ज़्यादा टेंशन का काम भी नहीं होता। बट यह है कि आपको कहीं भी जॉब आपकी लग सकती है आपके स्टेट में, ठीक है। इसके लिए क्या Elegiblity है, क्योंकि कॉमर्स के स्टूडेंट हो तो आपने बीकॉम किया हुआ होगा या बीकॉम ऑनर्स किया हुआ होगा। कुछ बच्चे ये भी सवाल कर सकते हैं, सर मैंने बीबीए किया हुआ है या बीसीए, तो क्या मैं भी टीचर बन सकता हूँ? बन सकते हैं। आपके लिए एक क्राइटेरिया है, जैसे बीकॉम वाले बच्चे अगर बीएड या डीएलएड करेंगे तो उनके लिए रिक्वायरमेंट है ग्रेजुएशन, यानी कि बीकॉम में मिनिमम पचास परसेंट की। लेकिन अगर आप कोई कमर्शियल कोर्स कर रहे हो लाइक बीसीए बी बी ए, तो आपके पास होने चाहिए पचपन परसेंट, तो आप बी एड में जा सकते हो। तो प्राइमरी टीचर के लिए केवल आपके पास B Ed plus D L Ed एक कोर्स होता है जिसको कई नाम से हम जानते हैं, D L Ed, B T C, D Ed, इनमें से कोई भी कोर्स आपने किया हुआ, ये दो साल का होता है। इसे करने के बाद आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब के एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हो। और वो जो एग्ज़ाम होता है उसका नाम होता है टेट, टीचर Elegiblity टेस्ट। हर स्टेट में होता है और सेंट्रल में जो स्कूल होते हैं उनके लिए सी टेट होता है, सेंट्रल टीचर Elegiblity टेस्ट। इसमें थोड़ा आपका जी के, इंग्लिश, मैथ्स ये सब आते हैं, सब्जेक्ट आता है, लैंग्वेज सब्जेक्ट आता है। अगर आपको बनना है सरकारी टीचर ये वाला, तो आपके मार्क्स अच्छे होने चाहिए क्योंकि इसमें मेरिट बनती है। अगर आपके बी कॉम में सेवेंटी प्लस हैं, डी एल एड में भी आपके इतने आ जाते हैं, तो आपके पास ऑप्शन है। लेकिन इसका प्लस पॉइंट तो मैंने बता दिया, काम ज़्यादा नहीं है, Salary अच्छी है, एक अच्छे से आप कर लोगे इसको, ठीक है। एम कॉम भी करने की ज़रूरत नहीं है, डी एल एड करो बी बी कॉम के बाद, इसको कहीं जे बी टी, कहीं बी टी सी, अलग अलग नाम से। लेकिन माइनस पॉइंट ये है कि सपोज़ आपका अगर मार्क्स थोड़े से भी कम है और आपने ये कोर्स कर लिया, आपने गवर्नमेंट जॉब के लिए अप्लाई कर लिया, आपको जॉब नहीं मिली, तो प्राइवेट में जॉब नहीं होती। प्राइवेट में प्राइमरी स्कूल में जॉब मिलेगी, Salary होगी दो हज़ार रुपये। प्राइवेट की तो प्राइमरी स्कूल ज़्यादा से ज़्यादा तीन चार हज़ार रुपये, पाँच हज़ार रुपये, बस, इससे ज़्यादा अच्छा स्कोप नहीं है। फिर आपको आगे क्या ऑप्शन है आपके पास कि आप D L Ed B com आपकी जॉब नहीं लगी, आप एम कॉम करो और अकाउंटेंट बनो या टीचर बनो आगे के लिए और बी एड करो। तो ये सोच समझ के करना। अगर आपके पास मार्क्स अच्छे हैं, आपके आपका परसेंटेज अच्छा है ट्वेल्थ में भी, टेंथ में भी, टेंथ में छोड़ो ट्वेल्थ में, ग्रेजुएशन में, ठीक है, और आगे डी एल एड में करना चाहते हो, और तो आप, और मैथ्स इंग्लिश आपकी थोड़ी सी ठीक है क्योंकि एग्ज़ाम होगा टेट का, तो उसके बाद आपके पास चांस है। वैकेंसी जब भी आती है हज़ारों में आती है, चांस अच्छा है। मेरा 1.2 से गवर्नमेंट जॉब रही थी, हमारे यूपी में निकली थी उनहत्तर हज़ार भर्तियाँ 1.2 से, और मेरे फ्रेंड की लग गई थी। जब हम कॉलेज में साथ में टीचिंग कर रहे थे तो पंद्रह लोगों ने एग्ज़ाम दिया था, हम तीन लोग पास हुए थे, जिसमें मैं सेकंड पे था, मैं फिर भी रह गया, एक की जॉब लगी। कोई बात नहीं, हम सब यहाँ पे आपके लिए हैं, सेवा के लिए। सेकंड आता है टीजीटी टीचर। टीजीटी का मतलब होता है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर। ये वो लोग होते हैं जो नाइन टेंथ वालों को पढ़ाते हैं, ठीक है, एट्थ नाइन टेंथ को पढ़ाते हैं, टीजीटी होते हैं। इसके लिए कॉमर्स जिन स्कूल्स में, कुछ गवर्नमेंट स्कूल ऐसे हैं जहाँ पर नाइन टेंथ में भी कॉमर्स होती है, और कुछ गवर्नमेंट स्कूल में तो सिक्स सेवन्थ एट्थ में भी कॉमर्स होती है, एक एडिशनल ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में। तो नाइन टेंथ में जहाँ ऑप्शनल सब्जेक्ट में कॉमर्स होती है वहाँ पर वैकेंसी निकलती है कॉमर्स टीचर की। लेकिन इसका माइनस पॉइंट क्या है कि वैकेंसी बहुत कम निकलती है। और जब भी अगर यूपी जैसे उत्तर प्रदेश जैसे बड़े ज़िले में पचास सौ डेढ़ सौ दो सौ वैकेंसी निकलती है और कैंडिडेट होते हैं हज़ारों, कभी कभी तो लाख हो जाते हैं। तो ऐसे में थोड़ा परसेंटेज इसमें भी अगर आपके बीकॉम करना है और बीएड, बीकॉम के बाद सिंपल बीएड चाहिए होता है, एमकॉम नहीं चाहिए होता। इसमें भी Salary लगभग पचपन से साठ हज़ार रुपये के लगभग यहाँ पे आपको Salary मिलती है, ठीक है, पर मंथ आपको। और इसके लिए भी आपको सिंपली एग्ज़ाम क्रैक करना पड़ेगा, ठीक है। इसके लिए टेट नहीं देना होता, इसके लिए एक ही एग्ज़ाम होता है टीजीटी का, और वो एग्ज़ाम जब भी निकलता है। इसका प्लस पॉइंट ये है कि आप दूसरे स्टेट में भी इसको दे सकते हो। तीसरी पोस्ट आती है पीजीटी, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर। ये इलेवन ट्वेल्थ वालों को पढ़ाने के लिए होता है। इसमें आपको बीकॉम, एमकॉम और बीएड तीनों डिग्री कंप्लीट करनी पड़ेगी। उसके बाद आपका जो पीजीटी का एग्ज़ाम होगा उसको आप क्रैक कर सकते हो। इसमें Salary पैंसठ हज़ार से सत्तर हज़ार के पर मंथ आपको यहाँ पर मिल जाती है। इलेवन ट्वेल्थ में आपके पीरियड होंगे गिनती के चार या पाँच, बाकी टाइम आप खाली रहेंगे। अच्छी Salary है, प्लस इसमें अपॉर्चुनिटी बहुत है। आप लगोगे टीचर की पोस्ट पे, जब रिटायर होगे तो कॉलेज के प्रिंसिपल की पोस्ट पे रिटायर होगे, क्योंकि आपका प्रमोशन होता रहेगा, ठीक है। टीजीटी से पीजीटी में आने के लिए बहुत टेंशन लेनी पड़ती है, तो ये सब बातें हैं। तो प्लस यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ भी ज़्यादा होती हैं। अब आपको ये देखना है, अगर आपका परसेंटेज अच्छा है, आपके मार्क्स अच्छे आते हैं, आपकी मैथ इंग्लिश अच्छी है, तो प्राइमरी में जाइए, अगर आपको गवर्नमेंट जॉब ही चाहिए। अगर आपको सब्जेक्ट आपका कॉमर्स थोड़ा सा ठीक है और और भी आप अच्छी परसेंटेज रखते हैं तो टीजीटी में जाओ। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा टीजीटी पीजीटी में कोई खास अंतर नहीं है, केवल एक अंतर है कि एमकॉम अगर आपने कर लिया तो आप टीजीटी के लिए भी जा सकते हो। तो मैं कहूँगा बीकॉम कर रहे हो तो बीकॉम के बाद एमकॉम और बीएड ज़रूर से करना, उसी के बाद आप जा सकते हो। अब आपको याद हो मैंने अपनी एक वीडियो में कहा था कि कॉमर्स में टीचिंग में करियर नहीं है खास, सही कहा था दोस्तों। मैंने अभी बताया आपको कि वैकेंसी निकलती है सौ डेढ़ सौ, कैंडिडेट होते हैं पचास हज़ार, पेपर देने के लिए जाते हैं। तो ऐसे में बहुत जो सुपर इंटेलिजेंट होता है ना, जो ऑनर्स बच्चे होते हैं वो निकल कर आते हैं इसमें। प्लस पॉइंट आपके पास बस ये है कि प्राइवेट सेक्टर में कॉमर्स के लिए बहुत स्कोप है टीचिंग का, क्योंकि हर शहर में बहुत सारे सीबीएसई स्कूल्स मिल जाएंगे। अगर आपका अकाउंट अच्छा है तो आप टीचिंग कर सकते हो और पंद्रह बीस हज़ार Salary कम से कम मिल जाएगी। पंद्रह बीस पचास हज़ार के ट्यूशन पढ़ा लो, कोचिंग सेंटर खोल लो और अपना कमाओ पैसे। उसके लिए आपको क्या है कि आपका अकाउंट्स अच्छा होना चाहिए। तो अगर आप इस तरह के हो, ये चीज़ सोच सकते हो कि भाई बनना मुझे टीचर ही है, गवर्नमेंट ना लगी तो मैं प्राइवेट में चला जाऊंगा, तो आप करो B Com, M Com, B Ed. B Ed आप कॉमर्स से करोगे, ध्यान रखना जो आपका प्राइमरी सब्जेक्ट होता है ग्रेजुएशन का, उससे ही आप करोगे और आपका काम बन जाएगा। प्लस जब भी वैकेंसीज आती रहे तो अप्लाई कर देना। एक चीज़ और बतानी रह गई है, इसके लिए जो एज होती है वो फोर्टी टू होती है, इसके लिए फोर्टी फाइव होती है और इसके लिए कोई ख़ास एज नहीं होती, कभी भी आप दे सकते हो इसको, ठीक है। तो फोर्टी फोर्टी फाइव तक के चांस है आपके पास, हर स्टेट का अलग रूल है। और मैं तो कहूँगा फॉर्म आए तो भरो। अब आप ये बताओ, आप इन तीनों में से किसके लिए इच्छुक हो या कोई बात बतानी रह गई हो तो मुझे कमेंट कर देना। जय हिंद दोस्तों।